हेलो माई डियर स्टूडेंट्स वेलकम वन्स अगिन मैं यूट्यूब चैनल और आज का टॉपिक बहुत ही इंपोर्टेंट और बहुत ही इंप्रस्टिंग भी है तो आज की वीडियो लेक्चिर में हम लोग यह देखेंगे कि न्यूरॉन का इस्ट्रुक्चर क्या होता है और मैं आपको पहले भी बता चुकियों कि न्यूरॉन is the basic structural and functional unit of nervous system इस बेसिक इस्ट्रुक्चरल and functional unit of nervous system आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगे कि जो न्यूरॉन है इसका कैसा structure होता है और इसकी क्या functioning है तो आपको पता ही है कि न्यूरॉन basic structural and functional unit and nervous system का तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाले हैं कि जो न्यूरॉन के जो shape और size है वो depend करता है उनकी position और function लेकिन जितने भी न्यूरॉन से आप basic similar function सभी न्यूरॉन का basic similar function होता है और चलिए हम लोग इसके structure की थोड़ी सी बात करते हैं आप इस तरीके का neuron का structure देखेंगे कई बार students और यह जो है इस तरीके से पूरा सा structure होगा जो यहां आके इस तरीके से इसकी branching हो जाती है further आप देख सकते हैं इस तरीके से structures होता है और यहां पर यह जो ends होते हैं को हम लोग गोलते हैं dendrons के students और यहां पर मैं दूसरा color यह इसके लिए यूज कर लेती हूं green color यह जो thread-like structures है they are called as dendrites इन thread-like structure को हम लोग क्या बोल देते हैं dendrites और यह पुरा का पुरा जो अंदर cytoplasm phil है और मैं इसके लिए दूसरा color यूज करते हूं यहां पर red यहां पर अंदर एक nucleus होगा और nucleus के किनारे किनारे आपको cytoplasm दिख रहा है और यह जो पूरी body है इसको हम लोग गोलते है students cell body चीक है उसके बाद अगर हम लोग बात करें कि जो neuron का nucleus है इसके किनारे किनारे बहुत सा मैं black color यहां पर यूज करें कि उसको हम लोग बोलते है निस्ल ग्रानुट्स यह nucleus की किनारे किनारे कुछ granular structures है इन granular structure को हम लोग बोलते है students निस्ल ग्रानुट्स आपको बता दिया साइटो प्लाज्म आपको पता है जो सेल बॉड़ी के अंदर यहां पर फिल है इसको हम लोगों ने हाला कि इसको ब्लैक कलर से नहीं दूसरा कलर मुझे यूज करना चाहिए था यहां मैं इसको फिल कर देती हूं आप इसको अंदर फिल है जो पार्ट उसको हम लोग बोलेंगे साइटो प्लास आपको अगली बात अगर स्टूडेंट्स हम लोग करें तो यहां पर जो नीचे की होई इसका गया हुए इसकी जो एक्जॉन आप देख नहीं है जो इन योजे के पार्ट को हम लोग एक्जॉन बोलेंगे और जो यह उपर की कवरिंग है इसको भूलते हैं यह जो बीच गा यह किश्ण और है माईलिन शीत जो इसकी के आजा कवरिंग का काम कर रहा है और यहां पर बीच बीच में एक नोड ओफ रैंडवियर है एक प्वाइंट से हैं जो जंक्शन है माइलिन शीट पर आप देखरें इसको हम लोग बोलते हैं नोड ओफ रैंडवियर यह जो आपको नीचे की और दिख रहा है यह एक्वाइंट से हैं यह तर्मिनल एंट से हैं यह फिर हम लोग इसको नर्व एंडिंग भी बोल सकते हैं तो चलिए थोड़ा से डीटेल में इसको और समझते हैं जो हमारा नियूरॉन इसके तीन बेसिक दिस्टिंक्टिव फीच और उन फीचर को हम लोग क्या बोलेगे मैं फोड़ा सा अदिफिरेंट कलार रिसकर रही हूं इसके लिए इसके लिए I'm using this color grey color so neuron it consists of three distinct region first is called cytone or cell body second is called dendrites जो इसेल बोडी और जो साइटॉन है और भी सोमा रिजन एंके पास एक नुपलियस है और अबंदेंट अमांट में साइटोप्लास्म भी है और जो साइटोप्लास्म है वह इंबेडेड हैं इसेल और जैसे कि मैटोपॉंड्रिया है गोल्जी बोडी जैं आपको दिक रहें जो साइटोप्लास्म का कंटेंट है पूरा अंदर का और जो साइटोप्लास्म है उसकी पास निसल ग्रैनूस भी आपको दिख रहे हैं मैंने दिखाया भी ब्लाक अलर्टी ग्रैनूल लाइक त्रॉक्चर से एंड ये रएपसंट इन एक्सों और ये तो निसल ग्रैनूस इनूस इनका काम क्या होता है रिए एर आस्सों से इस संथेसिसे इनका फंक्शन प्रोटीन संथेसिससे and from the cell body extend out two kind of protoplasmic extension dendrites or exons exons, हम लोग इस पूरे end को बोलिंगे exon dendrites है, short है, branch processes है, they have numerous fine branches that carry the impulse towards the cell body exon मैंने आपको बताया कि exon एक long process है, जो कि एक long काफी centimeter की बनी हुई है और ये nerve impulses को carry करती, connect करती, away from the cell body और ये elongated fibers के form में, terminal end fibers है, यहाँ पे swollen nobs है और तो swollen nobs हैं, इनके पास एक neurotransmitter है student, जिसको हम लोग बोलते है, acetyoline कई बार student यहाँ से question आ जाते है students, आप इसको थोड़ा सा highlight करने, इस point को this is a neurotransmitter, you can highlight this line neurotransmitter, acetylcholine which is acting as a neurotransmitter and which is released at the synapse on the stimulation of an axon, दूसरी बात अगर हम लोग करें, तो axon communicate करता है दूसरे neuron से through synapse, synapse वो junction है जहाँ पर एक neuron दूसरे neuron से जुड़ा हो, और axon को हम लोग उने cell से जिनसे हम लोग उने surround किया हुए students तो आप इस point को भी नोट करें कि कौन से cells होते हैं, squand cells होते हैं, जो कि axon की boundary या surroundings को cover किया हुआ है और यह सिक्रीट करते हैं fatty insulating layer जिसको हम लोग myelin sheath गोलते हैं जो कि axon के किरारे किरारे हैं, in the same neuron axon with the myelin sheath are called myelinated nerve fibers गोल देते हैं और जो myelin sheath है वो continuous तो है ने, it is interrupted at a regular interval और यस regular intervals को हम लोगों ने नाम दिया हुए है node of renvier आप इस point को फिर से highlight यहां पे करें, कि जो भी हमारे पास node of renvier है वो myelin sheath की जो terminals है, जो ends है, जिस point पे connect है उसको हम लोगों ने node of renvier नाम दिया है और जो exons बिना myelin sheath के होते हैं students, उनको हम लोग non-myelinated nerve fibers बोल देता है जितनी भी myelinated nerve fiber है वो conduct करेंगी impulse को वो दी date speed पे as compared to non-myelinated form और जो myelinated fibers है वहाँ पे nerve impulse जंप करेगा एक one node of renvier से दूसरे तो यह कुछ कहानी की हमारे neurons के बारे में दूसरी बाद मैं आपको synapse का एक separate छोटा सा वीडियो डाल दूए कि synapse क्या होते हैं क्या काम होता है तो आम लोग next lecture में types of neurons को detail में पढ़ेंगे आज की कहानी इतनी ही है मुझे लग रहा है students आपको ये video helpful होगा आपकी studies के लिए आपको हमारे video तो आप हमारे चैनल को subscribe करें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि आप अपनी knowledge को अपने दोस्तों के साथ share कर सके और हमारे बारे में हमारे चैनल के बारे में बता सके ओके students, thank you very much I hope we will meet soon बाइ बाइ स्टूड़न स्टिक्या